Welcome to class number one. Mixture alligation के टॉपिक को आज से शुरू कर रहे हैं। तो mixture alligation इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि जो परसेंटेज में देखा था या फिर जो प्रॉफिट एंड लॉस में देखेंगे, सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट में देखेंगे या फिर कुछ टाइम स्पीड डिस्टेंस में, यहाँ पे कुछ ऐसे क्वेश्चन टाइप होते हैं जिन्हें हम जिनमें हम alligation या फिर weighted average का यूज़ करके उसे सॉल्व करते हैं। इसके सबसे पहले हम बेसिक्स की बात कर लेते हैं कि मिक्सचर और alligation में आता क्या क्या है। तीन चीज़ें आज की क्लास में अपने को समझनी है। पहला जो इंपॉर्टेंट है वो है weighted average. एक एक करके लिखते चलते हैं इनको। Weighted average, अब ये weighted average क्या होता है ना, ये नॉर्मल एवरेज से किस तरह से अलग है, इस चीज़ को पहले देख लेते हैं। अगर मैं बोलूँ कि दो स्टूडेंट्स हैं ए और बी, इनकी अगर हाइट की बात करें, ए की हाइट है let us से 170 सेंटीमीटर, बी की है 180 सेंटीमीटर और एक और ले लेते हैं सी, उस स्टूडेंट की हाइट है 175 सेंटीमीटर। तो इनका अगर मुझे एवरेज निकालना है तो किस तरह से नॉर्मल तरीके से निकालते हैं कि भैया तीनों को आप ऐड कर लो और तीन से डिवाइड कर दो, यही होता है हमारा नॉर्मल एवरेज। अब weighted average क्या चीज़ है? अब चूंकि यहाँ पे सिंगल लोग थे तो यहाँ पर इनकी जो हाइट है इसी को मैं कह सकता हूँ इनकी एवरेज हाइट है। ए की हाइट अगर 170 है तो ए की ही एवरेज हाइट भी 170 होती है। यहाँ पे अगर मैं लिखूँ नीचे कि नंबर, या फिर इसे मैं कहता हूँ वेट, या कह सकते हैं साइज, एक ही व्यक्ति है तो यहाँ पे वन है, बी एक ही व्यक्ति है, सी भी एक ही व्यक्ति है। तो इसे हम जब एवरेज के टर्म में भी देख रहे होते हैं तो किस तरह से लिखेंगे, नॉर्मल जो तरीका होगा कि 170 कितने लोग, एक व्यक्ति, प्लस 180 कितने लोग, एक, प्लस 175 सी का कितने लोग हैं, एक लोग हैं। और डिवाइड किससे करते हैं, एक, दो और तीन, इन तीन चीज़ों को ऐड करते हैं तो one plus one plus one three. यही होता है हमारा एवरेज निकालने का तरीका। तो हम उसमें ये वन वगैरह नहीं लिखते हैं, डायरेक्ट बस इतना लिख देते हैं। अब इसी से निकल के आता है weighted average. उसमें क्या फ़र्क है, वो कैसे अलग दिखेगा, उसको भी मैं दिखा देता हूँ। सेम चीज़ इसी एग्जाम्पल को मैं ले रहा हूँ। अब की बार मैं लिख रहा हूँ कि तीन क्लासेस हैं, तीन कक्षाएं हैं। पहला है एक्स, दूसरी क्लास है वाई, तीसरी क्लास है जेड। अब इन क्लासेस के अंदर जो स्टूडेंट्स हैं उनका एवरेज, एवरेज हाइट, अभी भी हाइट की बात कर रहे हैं, अब एवरेज हाइट में बोल रहा हूँ। क्लास एक्स में एवरेज हाइट है 170, क्लास वाई में एवरेज हाइट है 180, क्लास जेड में एवरेज हाइट है 175। ये मैंने बताया। अब मुझे चाहिए कि इनकी एवरेज हाइट कितनी होगी, तो कैसे निकालेंगे?
तरुण कह रहा है कि तीनों को जोड़ के तीन से डिवाइड कर देंगे। देखो क्लास में नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ज़्यादा है, एक तो है नहीं, है ना। तो यहाँ पे अगर मैं बोलूँ इसका आप एवरेज निकाल के दो तो इसका एवरेज नहीं निकाला जा सकता, वो हो जाएगा कैन नॉट बी डिटरमाइंड, क्योंकि हमें ये नहीं पता है कि उस क्लास के अंदर कितने बच्चे हैं। एवरेज निकालते हैं तो क्या होता है, total quantity divided by total number. अब हमें तो यहाँ पे टोटल नंबर पता ही नहीं है, तो टोटल क्वांटिटी भी नहीं निकाल पाएंगे। उसी की जगह अगर मैं बोलूँ कि यहाँ पे एक्स की जो क्लास है वहाँ पे दस बच्चे हैं, वाई वाली क्लास में बीस बच्चे हैं, जेड वाली क्लास में तीस बच्चे हैं, क्या अब निकाल सकते हैं एवरेज? अब तो आसानी से निकल जाएगा। एक सौ सत्तर में कितने, दस हैं, ये एक्स क्लास की पूरी हाइट मिल गई, इसमें जोड़ेंगे वाई की टोटल हाइट one eighty multiply by twenty, फिर जेड क्लास की टोटल हाइट one seventy five multiply by thirty, divide किससे करेंगे, ten plus twenty plus thirty, मतलब टोटल सिक्सटी से यहाँ पे डिवाइड करेंगे। यही होता है weighted average. तो यहाँ पे ये जो नंबर्स हैं ये क्या है एक्चुअली, ये वेट है। और वेट मतलब अपना तौलने वाला वेट नहीं है ये, है ना। ये वेट होता है कि एक साइज को ये दिखाता है। जैसे यहाँ पे एक्स क्लास का जो वेट है वो दस है, वाई का बीस है, जेड का तीस है, तो ज़्यादा वजन किसके पास है, तीस वाले के पास है, जेड वाले के पास है। सबसे कम वजन मतलब किसका पौवा ज़्यादा भारी है, जेड का, किसका कम भारी है, दस का। इसे हम कह सकते हैं साइज बोल दो या वेट बोल दो, सिंपल सा वेट लिख लेते हैं डब्ल्यू टी ना, क्या वजन आप उस पर डाल रहे हो। साइज ब्रैकेट में मैं लिख देता हूँ। साइज मतलब उस ग्रुप का साइज, कि एक्स एक ग्रुप है, क्लास है, उसका साइज क्या है दस, वाई का साइज क्या है बीस, जेड का साइज क्या है तीस। तो ये होता है हमारा कितने लोग हैं उस ग्रुप के अंदर, वो वो होता है हमारा वेट। पहला वाला केस बनेगा सिंपल नॉर्मल एवरेज का, ये वाला केस है अपना एवरेज का, और ये वाला है weighted average का। ये एवरेज सिंपल सा और ये है weighted average. अब weighted average में जो एक चीज़ अपने को देखनी है, इस ये alligation से किस तरह से लिंक होता है, तो ये नंबर्स मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। ये नंबर, ये नंबर, ये नंबर और ये नंबर, ये क्या है बेसिकली, पूरी क्लास का वेट है ना। हाँ वेट है मतलब क्या साइज है उस ग्रुप का वो बता रहे हैं। अब weighted average में एक चीज और आप देखोगे, इसे हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं। कैसे सिंप्लीफाई कर सकते हैं? ये जो वेट होता है ना, जरूरी नहीं है कि इसको आप एज इट इज इन्हीं नंबर्स को यूज करो, आप इनको आपस में रेशो ले सकते हो। तो इनका अगर मैं आपस में रेशो लूं तो ये हो जाएगा मेरा वन, ये हो जाएगा टू, ये हो जाएगा थ्री।
इसी चीज को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, 170 मल्टीप्लाई बाय यहाँ का जो वेट है पहले ग्रुप का 1, सेकंड वाला जो ग्रुप है उसका वेट है 2 यूनिट्स, तीसरा वाला जो ग्रुप है उसका वेट है 3 यूनिट। अब डिवीजन में क्या आएगा, 1 2 3, इनका सम मतलब 6। इसका सेम सेम चीज देखो, 0 सब जगह से कट रहा था, है ना, तो यहाँ पे 1 2 3 और 6 आ गया। तो जब भी हम weighted average निकालेंगे तो हमेशा वेट जो रहेगा उसका रेशो लेंगे, ना कि उसकी एब्सोल्यूट वैल्यू लेंगे। हमारा कैलकुलेशन वो कम कर देता है। हाँ तरुण, हाँ, अगर वो वेट पूछेगा, मतलब ये चीज़ पूछेगा तो weighted average में आप निकाल ही एवरेज रहे होते हो, तो इन वेट को वहाँ पे वो नहीं पूछेगा, वो दूसरी चीज़ पूछेगा। जितने, ये तो नॉर्मल अपना रेशियो कंसेप्ट है कि जिस नंबर से आपने उसको सिंप्लीफाई किया है वापस आप उसी से मल्टीप्लाई कर दोगे अगर उसकी एक्चुअल वैल्यू चाहिए तो। मैं इसमें ये दिखाना चाह रहा हूँ कि ये जो वेट आते हैं इनको अपन आपस में सिंप्लीफाई कर सकते हैं, करना ही है, एब्सोल्यूट नंबर्स नहीं लेंगे, लेंदी हो जाएगा वो। एवरेज समझा और weighted average, तो weighted average में ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, वेट्स क्या वजन है, क्या साइज है उस ग्रुप का, वही हमारे लिए डील कराता है कि हम उस कैलकुलेशन को किस तरह से फिर आगे प्रोसीड करेंगे। अब बात करते हैं कि weighted average और alligation सेम चीज होती है कि अलग अलग होती है। weighted average and alligation कब कौन सा लगाएंगे वर्सेस alligation, कब कौन सा लगाएंगे। अगर कोई दो कंपोनेंट की मैं बात करूं, सिर्फ दो की बात करते हैं, ऊपर वाले एग्जांपल को रिपीट कर लेते हैं कि क्लास है एक्स, क्लास है मेरी वाई, पहले वाले में 170 सेंटीमीटर एवरेज हाइट है सबकी, दूसरी में एवरेज हाइट है 180। यहाँ पे इनका वेट ले लेते हैं, वेट मतलब साइज, इस ग्रुप का साइज, तो एक्स क्लास में 10 लोग हैं, वाई क्लास में 20 लोग हैं। मुझे निकालना है कि पूरे ग्रुप का इस दोनों क्लासेस को अगर हम कंबाइन कर दें तो एवरेज क्या होगा, एवरेज हाइट कितनी होगी। तो दो तरीके से कर सकते हैं, एक, एक तो weighted average के तरीके से, उसको पहले लिख लेते हैं weighted average को, वहीं से अपने को alligation दिखना शुरू होगा। अगर मैं इसका weighted average निकाल रहा हूँ, weighted average पूरे ग्रुप का 170, पहले सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ये हो जाएगा 1 और ये हो जाएगा 2 ना, वेट को आपस में सिंप्लीफाई कर सकते हैं। ये जो वैल्यू है ऊपर वाली, इसको आपस में सिंप्लीफाई नहीं करना है, सिर्फ जो वजन है, जो साइज है ग्रुप का, उसी को सिंप्लीफाई करना है। तो weighted average अपना निकलेगा 170 multiply by 1 plus 180 multiply by 2 divided by 1 plus 2 मतलब 3।
ये, ये और ये, ये अपना weighted average का फॉर्मूला। दो के लिए weighted average है, तीन होते तो सेम चीज आगे और रिपीट कर देते, multiply by so and so and something. अब alligation की बात करें कि अब मुझे लगाना है भैया इसमें alligation, इसी चीज में मुझे लगाना है alligation. अब alligation के देखो दो तरीके होते हैं, एक तो क्रॉस मेथड होता है जो किताबों में आपको देखने को मिल जाएगा वो, और दूसरा उसी का सिंप्लीफाइड वर्जन होता है एक लाइन alligation. मतलब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, जो क्रॉस वाला मेथड है उसमें आप क्या करते हो तो उसको भी समझ लेते हैं कि दोनों में अंतर क्या है, क्योंकि इस पूरे चैप्टर में या आगे के जो भी सवाल देखेंगे उसमें प्रीफर करेंगे लाइन alligation को, ना कि उस क्रॉस वाले मेथड को। अगर कोई भी दो वैल्यूज हैं, फॉर एग्जाम्पल दस है, बीस है और नीचे पंद्रह है, तो क्रॉस मेथड में आप यहाँ का डिफरेंस लेते हो यहाँ पे लिखते हो, और यहाँ का डिफरेंस लेते हो यहाँ पे लिखते हो, ऐसा ही करते हैं। तो यहाँ पे डिफरेंस है पाँच का, इसकी वैल्यू बदल देते हैं, इसको कर देते हैं सिक्सटीन, यहाँ पे हो जाएगा चार और यहाँ पे हो जाएगा छः। तो आप कहते हैं कि भैया ये दोनों जो यूनिट है वो फोर इस टू सिक्स के रेशो में, या इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो टू इस टू थ्री के रेशो में। लाइन alligation में क्या होता है, बिल्कुल सेम चीज़ है, स्ट्रेट लाइन इस तरह से ड्रॉ करेंगे, छोटी वाली क्वांटिटी को लेफ्ट साइड पे लिख लेंगे, बड़ी वाली क्वांटिटीज को राइट साइड पे। जैसे अपना नंबर लाइन जो होती है ना, छोटे से बड़े की तरफ मूव करती है कि लेफ्ट में छोटा नंबर राइट में बड़ा नंबर, ऐसा अपन इसको प्रेफर करेंगे और सब जगह एक जैसा करेंगे। जरूरी नहीं कि आप उस चीज़ को फॉलो करें, आप यहाँ से छोटा यहाँ से बड़ा भी कर सकते हैं, लेकिन क्या होता है कि वो कंफ्यूजन हो जाता है, इसलिए सिंपल सा रखेंगे। लेफ्ट साइड पे हमेशा छोटी वैल्यू लिखेंगे, राइट साइड पे बड़ी वैल्यू लिखेंगे। यहाँ पे टर्मिनल पे दस है, यहाँ टर्मिनल पे बीस है, मिडिल वैल्यू समथिंग यहाँ पे सिक्सटीन है। यहाँ पर भी गैप लेते हैं, डिस्टेंस को लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक का जो गैप है, इन दोनों के बीच में जो गैप है वो लिख देंगे चार यहाँ पे, और इनके बीच का जो गैप है, कलर चेंज कर लेते हैं, इनके बीच का जो गैप है उसको लिख लेंगे इसके ऊपर, तो इसके बीच में गैप है छः। सेम चीज आ रही है, फोर इस टू सिक्स का रेशो यहाँ पे भी, फोर इस टू सिक्स का रेशो यहाँ पे भी। तो लाइन वाली मेथड यूज करेंगे। इसमें होता क्या है, यहाँ का जो गैप है वो इसका वेट बन जाता है और यहाँ का जो गैप है वो इस वाले का वेट बन जाता है। ये दोनों टर्मिनल पॉइंट है और ये हमारा आएगा average, पूरे ग्रुप का average. सेम मेथड है। अब वापस चलते हैं इसी सवाल में, क्या हम यहाँ पे alligation लगा सकते हैं? लगा सकते हैं।
लगा सकते हैं। एक average जब भी निकालेंगे, देखो क्या average 170 के बराबर होगा इन दोनों ग्रुप का, 170 से बड़ा होगा, 180 से छोटा होगा। क्या 180 के बाहर आ सकता है? 181, 182 नहीं आ सकता। 170 से नीचे जा सकता है? नहीं जा सकता। तो जो भी मेरा average आएगा वो रहेगा हमेशा 170 और 180 के बीच में, ना दोनों के बराबर ना दोनों से बाहर, हमेशा एक रेंज फॉलो करेगा वो। यहाँ पे साइड में लिख लेते हैं 180 से 170 जाना है तो ये बना ली लाइन ऑफ alligation. यहाँ पे लिख लेते हैं 170, इस तरफ लिख लेंगे 180। 170 पे वजन कितना है? एक का वजन है। 180 पे वजन कितना है? दो का वजन है। ठीक है, अब 170 से लेके 180 डिफरेंस कितना है दोनों में? 10 का। कितने पार्ट्स में डिवाइड करना है? 2 प्लस 1 3, 3 पार्ट्स में अपने को इसे डिवाइड करना है। तो अगर इसका मुझे चाहिए कितना आएगा तो क्या करूंगा, ये दो का क्या मतलब होता है, है ना, अगर अगर हाँ अगर यहाँ कहीं पर उसका जहां पर भी average है बीच में कहीं पर रहेगा, मान लेते हैं यहाँ कहीं average है, तो ये वाला जो डिस्टेंस है वो 2 यूनिट्स को करस्पॉन्ड करेगा और ये वाला जो डिस्टेंस है वो 1 यूनिट को करस्पॉन्ड करेगा। तो एक यूनिट की वैल्यू मुझे मिल गई टेन बाई थ्री, दो यूनिट की मैं निकाल लूँ तो हो जाएगा मल्टीप्लाई बाय टू, तो one seventy plus twenty by three वो आ जाएगी उसकी वैल्यू। इधर से आएंगे तो 180 और एक यूनिट घटाना है, हटा घटाना है तो 180 माइनस टेन बाई थ्री, चाहे इस तरफ से कैलकुलेट कर लो चाहे इस तरफ से कैलकुलेट कर लो। और हाँ, alligation, अब बात आती कि एली, weighted average, इसको तो weighted average से भी निकाल सकते थे, alligation से भी निकाल रहे हैं, तो कब weighted average यूज करें और कब alligation यूज करें। जब भी दो ग्रुप्स को मिलाने की बात हो रही होगी तब हम यूज करेंगे alligation को, और जब भी दो से ज़्यादा ग्रुप्स को मिलाने की बात हो रही होगी, जैसे ऊपर वाले एग्जाम्पल में था तीन क्लासेस थी, इनको अगर मिलाना है तो हम यूज़ करेंगे weighted average को, क्योंकि alligation एक बार में दो ही क्वांटिटीज़ पे लग सकता है। ऐसा नहीं है कि आप तीन वाली क्वांटिटी पे alligation नहीं लगा सकते, पहले आपको दो पे लगाना पड़ेगा, फिर उसका ग्रुप बनाना पड़ेगा, फिर तीसरे से लगाना पड़ेगा, तो वो ज़्यादा लेंदी हो जाता है। इसलिए जब दो ग्रुप रहेंगे उसको हमें मिलाना है तो alligation, जब दो से ज़्यादा ग्रुप हैं उनको हमें मिलाना है तो weighted average. ये क्लियर कट अपना डायरेक्शन जो फॉलो करेंगे वो काइंड ऑफ रूल जैसा इसको समझ लो। दो लोग, दो ग्रुप हैं उनको मर्ज कर रहे हैं तो alligation यूज करेंगे, दो से ज़्यादा ग्रुप हैं तो weighted average यूज करेंगे।
अब इसी चीज़ को थोड़ा सा और प्रैक्टिस कर लेते हैं, alligation वाली चीज़ को। रैंडम नंबर्स में कुछ लिख रहा हूँ। अगर मिल्क सॉल्यूशन आप एज्यूम करो, मिल्क सॉल्यूशन है जो एक है उसमें टेन परसेंट का कॉन्सेंट्रेशन है, दूसरा जो है उसमें ट्वेंटी परसेंट का कॉन्सेंट्रेशन है। पहले वाले का जो वेट है या कितने लीटर है, पहले वाला अगर मैं कहूँ तो सात यूनिट है, इस वाले पे वेट तीन यूनिट है। तो इसका average, weighted average कितना निकलेगा? कुंदन कह रहा है थर्टीन, तरुण कह रहा है वन। देख लेते हैं, तो बीस से लेके दस तक गैप कितना है, दस से लेके बीस गैप कितना है दस का, कितने पार्ट्स में इसको डिवाइड करना है, सात और तीन दस, दस से डिवाइड करेंगे मतलब एक। टोटल यहाँ पे दस पार्ट्स रहेंगे, मतलब दस गैप रहेंगी। दस गैप है का मतलब यहाँ पे फॉर एग्जांपल जैसे अगर मैं यहाँ पे दूसरी स्केल बना रहा हूँ, अगर दस से लेके पंद्रह होता और मैं कहता कि हर एक जो है एक एक का गैप आ रहा है, मतलब यहाँ पे मैं लाइन कितनी कट करता, पाँच का, पाँच का गैप चाहिए तो चार, एक दो तीन चार, मतलब ये दस है, ये ग्यारह हो जाता, ये बारह हो जाता, ये तेरह हो जाता, ये चौदह हो जाता और ये पंद्रह हो जाता। ये जो है ये पहला गैप, दूसरा गैप, तीसरा गैप, चौथा गैप, पांचवा गैप। तो एक गैप की जो वैल्यू यहाँ पे रहेगी, टोटल यहाँ पे दस गैप रहेंगी, मतलब नौ कट लगाएंगे उस पर। एक गैप की वैल्यू एक यूनिट के बराबर है, एक परसेंट के बराबर है। तो अगर दस से देखूं तो यहाँ पे, यहाँ कहीं मान लेते हैं कितना निकालूं, दस तो रहेगा प्लस ये तीन का गैप यहाँ पे आएगा, तीन और हर एक की वैल्यू वन है तो थ्री इंटू वन थ्री, यहाँ पे हो जाएगा थर्टीन परसेंट। बीस से अगर देखें, बीस से अगर देखें तो ये वाला गैप रहेगा सात यूनिट के बराबर, सेवन इंटू वन मतलब सेवन परसेंट, तो बीस में से सात घटाएंगे वापस से तेरह। तो दो दो टर्मिनल की वैल्यू देके आपसे बीच वाली चीज पूछ सकता है, या फिर और इसमें चीज देख लेते हैं, एक और एग्जाम्पल इसमें बना लेते हैं। अगर मैं कहूँ कि एक पंद्रह परसेंट है, या फिर इसको बना देते हैं दस परसेंट है, यहाँ पर फिफ्टीन परसेंट है और यहाँ पर नाइनटीन परसेंट है, तो वेट कितने बनेंगे, किस पर कितना वेट डालूं, पहले में फोर, तो उन्नीस में से पंद्रह घटाएंगे, ये वाली गैप यहाँ पे आती है, मतलब यहाँ पे चार का वेट डलेगा, और दस और पंद्रह के बीच में पाँच का गैप, तो पाँच का गैप, पाँच का वेट यहाँ पे डलेगा। ये चीज़ अपने को मिल गई। तो कोई भी एक वैल्यू इनमें से हटा के आपसे दूसरी वैल्यू पूछ सकते हैं। ये दो चीज़ें दे के उनका वेट दे देंगे और सेंटर वाला परसेंटेज एवरेज निकलवा देंगे, या फिर सेंटर वाला वेट दे के आपसे बाकी की चीज़ें निकलवा देंगे। इसी चीज़ की बस अपने को थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी है विद क्वेश्चंस। यही सारे कंसेप्ट क्वेश्चंस में लगेंगे। अब ये alligation लगता कहाँ पे है, कैसा दिखता है, क्या करते हैं, और ये वेट, वेट कैसे डिसाइड हो रहा है, क्या हो रहा है। तो ये जो मैं हाईलाइट कर रहा था यही देखो वेट पे जाता है, ये जो मैं हाईलाइट कर रहा था यही वेट पे जाता है ना। एक सौ सत्तर पे एक था, मतलब एक उसका वेट था, दो, दो यहाँ पे टॉप पे गया, उसका वेट था। तो जो नंबर आप यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहे होते हो ये इस तरह का, जब भी आप weighted average लगाओगे और यहाँ पे जो नंबर्स आप लिख रहे होते हो वही बन जाते हैं वेट। तो एवरेज निकालने का क्वेश्चन रहेगा या फिर परसेंटेज का, कॉन्सेंट्रेशन का, मिक्सचर का, सब जगह वेट क्या बनेगा वो कैसे डिसाइड करेंगे। तो weighted average का जब आप फॉर्मूला लिखोगे उसमें यहाँ पे जो नंबर्स आते हैं वही होते हैं हमारे वेट। अब इसके क्वेश्चंस को करते हैं और इन्हीं सारे कंसेप्ट्स को वहां पे अप्लाई करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन, तरुण कह रहा है फिफ्टी फाइव आएगा, आप भी कह रहे हो फिफ्टी फाइव आएगा। देखो आप पहली वाली ही गलती कर रहे हो। दो, दो क्लास है ए और बी ना, एक में सत, एक में सिक्सटी मार्क्स है, एक में फिफ्टी मार्क्स है। यहाँ पे सिक्सटी मार्क्स है, यहाँ पे फिफ्टी, ये एवरेज मार्क्स है उस पूरी क्लास के। उस क्लास में कितने बच्चे हैं अपने को पता ही नहीं है, एग्जाम यहाँ पे दिया ही नहीं है, इस वजह से कैन नॉट बी डिटरमाइंड, इसे हम डिटरमाइन नहीं कर सकते। तो ग्रुप में कितने, ग्रुप का साइज क्या है, उसमें कितने मेंबर्स हैं, क्या है, वो अपने को यहाँ पे पता होना चाहिए, तभी weighted average निकाल पाएंगे। क्वेश्चन नंबर टू, तरुण कह रहा है पचास आएगा, दो ग्रुप बन रहे हैं, एक सोलह एक सोलह लड़कों का और एक आठ लड़कों का ग्रुप बन रहा है। दो ग्रुप हैं तो चाहे हम weighted average लगा दें या फिर alligation लगा दें, तो दो में फास्ट काम करेगा अपना alligation, तो यहाँ पे लगाएंगे अपन alligation. यस, तो अगर देखें एक 48 केजी है, एक 51 केजी, अपने को निकालना है कि एवरेज वेट कितना होगा। तो लाइन ऑफ alligation अगर बना लें, छोटा वाला नंबर यहाँ पे लिखेंगे 48, बड़े वाला नंबर एवरेज जो है वो यहाँ पे लिखेंगे 51। अब वेट कितना लिखें, 48 के पास 8 है, 51 में 16 है, 8 और 16 वेट बनेंगे। क्या इनको आपस में सिंप्लीफाई कर सकते हैं? कर सकते हैं। 8 की जगह लिखेंगे 1, 16 की जगह लिखेंगे 2, तो 8 की जगह यहाँ पे 1 का वेट, 51 पे 2 का वेट। बस इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे। गैप कितना है 51 से 48 में के बीच में? 3 का। कितने हिस्सों में बांटना है इसे? 2 प्लस 1 3, मतलब एक जो गैप है वो 1 के बराबर है। 3 गैप चाहिए मतलब 2 कट लगाएंगे, एक कट और एक कट यहाँ पे, मतलब 48 है तो ये 49 होगा, ये 50 होगा, ये 51 हो जाएगा। अब 48 में ये वाला जो डिस्टेंस है ये 2 यूनिट को करस्पॉन्ड करेगा, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा आना पड़ेगा, तो 48 प्लस 2 50, ऑप्शन नंबर बी। पूरी स्केल ऑफ alligation यहाँ पे मैंने लिख दी। जब भी दो ग्रुप रहेंगे तो हम weighted average का फॉर्मूला लगा के वहां से भी आंसर निकाल सकते हैं, alligation से भी निकाल सकते हैं। दो में alligation लगाना प्रिफर करेंगे। क्वेश्चन नंबर 3, कुंदन कह रहा है 18 आएगा। 3 कलर हैं, पर केजी उनकी क्या वैल्यू है, यहाँ पे 20, 15, 18, ये तो है एवरेज। वेट क्या है, 3 2 4 के रेशियो में दे रखा है, 3 2 4, क्योंकि 3 ग्रुप हैं तो यहाँ पे alligation ना लगा के यूज करेंगे weighted average को। इसको मल्टीप्लाई करेंगे 60 प्लस 30 प्लस 72 डिवाइडेड बाय 4 2 7 3 9, तो 60 और 30 90 हो जाएगा, मतलब ये मुझे देगा 10, ये होता है 8 बार, 10 और 8 18, option number B. Question number 4, तरुण कह रहा है सोलह आएगा। यस, average जो है, average जो है, average क्वांटिटी वैल्यू क्या है, दस पर केजी, यहाँ पे पंद्रह पर केजी, यहाँ पे बीस पर केजी। और वेट की बात करें, कितना वजन है सब पे, थर्टी नाइन, ट्वेंटी सिक्स और सिक्सटी फाइव। तो इनको आपस में हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं। तेरह से ये जाएगा तीन बार, तेरह से ये जाएगा दो बार, तेरह से ये जाएगा पांच बार। इन वेट का हम यूज करेंगे। ये हो गया तीस प्लस तीस प्लस यहाँ पे सौ डिवाइडेड बाय पाँच दो सात तीन दस, जीरो वगैरह काट दो, ये हो जाएगा अपना सोलह, option number C. Question number five, Tarun कह रहा है सिक्सटी सिक्स, आपका भी वही आ रहा है। तो यहाँ पे इसको सिक्सटी परसेंट पहले टेस्ट में, दूसरे टेस्ट में सिक्सटी एट परसेंट, तीसरे टेस्ट में सेवेंटी परसेंट। ये तो क्या उसके मार्क्स आए एवरेजेस। अब मुझे बताओ यहाँ पे वेट क्या लिखूं, क्यों वन वन वन? यहाँ पर इन, इनके मैक्सिमम मार्क्स नहीं दे रखे ना, हमें नहीं पता कि वो सौ में से है, दो सौ में से है, तीन सौ में से है, पाँच सौ में से, एक हज़ार में से है ना। वेट, वेट मिसिंग है यहाँ पे, वेट, वेट हमें यहाँ पे नहीं पता है, क्योंकि वेट हमें नहीं पता है कि यहाँ पे वेट क्या बन रहा है उसका टोटल मार्क्स, क्योंकि हमें टोटल मार्क्स नहीं पता है इसलिए कैन नॉट बी डिटरमाइंड। ये सिंपल average का सवाल नहीं है। सिंपल average का सवाल कब बन जाता, जब वो लिख देते कि तीनों टेस्ट के जो मैक्सिमम मार्क्स है वो सेम है, फिर वो है ना, फिर वो क्या मार्क्स है उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि रेशो मेरा one is to one is to one बन जाता, सेम है तो। अभी ओरिजिनल क्वेश्चन में ये कैन नॉट बी डिटरमाइंड, क्योंकि यहाँ पे इस सवाल में जो वेट बनेगा वो बनेगा टोटल मार्क्स, है ना। इसको जब आप लिखोगे अपने weighted average के फॉर्म में तो सिक्सटी परसेंट ऑफ क्या टोटल मार्क्स, सिक्सटी एट परसेंट ऑफ क्या टोटल मार्क्स, सेवेंटी परसेंट ऑफ क्या टोटल मार्क्स, और फिर वो नीचे टोटल, टोटल तीनों मार्क्स को आप ऐड करते हो, तो जो भी जैसे weighted average का जनरल फॉर्म लेके अगर बात कर लें।
weighted average का जो भी जनरल फॉर्मूला है, अगर तीन ले रहे हैं तो पहली क्वांटिटी का average multiply by weight one plus दूसरी क्वांटिटी का average multiply by weight two plus तीसरी क्वांटिटी का average multiply by weight three, और डिवीजन में क्या आता है, weight one plus weight two plus weight three. ये अपने लिए ये नंबर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, वेट ये यहाँ पर ये और यहाँ पे ये, ये अपने लिए इंपॉर्टेंट है। यही डिसाइड करेंगे कि वैल्यू निकलेगी नहीं निकलेगी, सिंप्लीफाई होकर निकलेगी, कैसे निकलेगी, है ना। और देखोगे अलग अलग क्वेश्चन टाइप में अलग अलग वेट बन रहे हैं। इस वाले क्वेश्चन टाइप में क्या हो रहा था, टोटल मार्क्स वेट बन रहे हैं। ऊपर वाले सवालों में यहाँ पे क्या हो रहा था, किलोग्राम टोटल वजन कितना है वो वेट बन रहा था। यहाँ पे ये भी वेट टोटल केजीज में वेट बन रहा था। यहाँ पे टोटल नंबर कितने हैं ग्रुप में, नंबर ऑफ पीपल वेट बन रहा था। तो ये चीज़ अलग अलग बनेगी। वेट कैसे, तो अब पता कैसे करेंगे कि वेट क्या है, कैसे बनेगा, किसे वेट मानेंगे, तो इसी फॉर्मूले को समझेंगे। जिस किसी भी कंडीशन में आप weighted average लिखो लिखेंगे, यहाँ पे जो वैल्यूज आप लिखते हैं यही वहाँ पे वेट कहलाएंगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स, तरुण कह रहा है साठ आएगा। चार ग्रुप हैं अपने पास, है ना, उनके वजन, उनका जो वेट है, साइज है, उसका रेशो दे रखा है, तो इस बार निकाल तो सकते हैं। चालीस से एक को मल्टीप्लाई करेंगे, चालीस, सब परसेंटेज चल रहा है, परसेंटेज में लिख नहीं रहा हूँ, plus fifty multiply by two hundred, plus sixty multiply by three one eighty, plus seventy multiply by four two eighty. Division में लेंगे, ये है वेट अब की बार, चार तीन सात और तीन दस, जीरो जीरो हटा लेंगे, अट्ठाईस है, अट्ठारह है, दो इसको दे देंगे बीस हो जाएगा, दो इसको दे देंगे ये तीस हो जाएगा, पचास और दस साठ, करेक्ट है, ऑप्शन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर सिक्स दोनों में अंतर समझना। परसेंटेज दिया है लेकिन हमें उसका बेस नहीं पता, उसका वेट नहीं पता कि भैया आउट ऑफ कितना, नीचे क्या लिखूं मैं उसके। यहाँ पे अपने को पता है कि जो भी मैक्सिमम मार्क्स है उनका रेशो मुझे दे दिया, रेशो ही मुझे चाहिए भी। अगर टोटल मार्क्स लिखे होते, अगर इसकी जगह सौ लिखा होता, दो सौ लिखा होता, तीन सौ लिखा होता, चार सौ लिखा होता, तो भी सिंप्लीफाई करके वन टू थ्री फोर का ही रेशो हम यूज कर रहे होते। तो टोटल मार्क्स की वैल्यू दी हो या फिर उनका रेशो दिया हो, कुछ ना कुछ तो हमें दिया होना चाहिए। अल्टीमेटली रेशो ही लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, तरुण कह रहा है साठ आएगा, कुंदन कह रहा है पैंतालीस आएगा। सॉल्व ही कर लेते हैं। दो ग्रुप हैं ना, दो ग्रुप हैं तो चाहे तो weighted average लगा लो या फिर यहाँ पे alligation लगा लो। मैं alligation लगा के आपको दिखा देता हूँ। छोटी नंबर वैल्यू है thirty percent, seventy five percent. Thirty percent यहाँ पे, सेवेंटी फाइव परसेंट यहाँ पे, जो भी वैल्यू आएगी उसके बीच में रहेगी। वेट की बात करें, वन इज टू टू के रेशो में इनको मिक्स किया है, मतलब इसका एक लीटर अगर लिया है तो इसका दो लीटर ले लिया है। दोनों के बीच में गैप कितना है, पैंतालीस का। कितने हिस्सों में बांटना है इसे, दो और एक तीन, मतलब एक एक गैप कितने का आएगा, पंद्रह का। अब यहाँ पे दो यूनिट आ रहा है तो तीस से दो यूनिट आगे जाना है मुझे, दो यूनिट आगे जाना है, एक यूनिट की वैल्यू पंद्रह है तो दो यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, थर्टी में थर्टी ऐड करेंगे सिक्सटी, सिक्सटी परसेंट। स्केल, हाँ देखो यहाँ पे क्या हो रहा है कि नंबर्स कन्वीनियंट है तो weighted average लगाने में भी कोई बहुत टाइम नहीं लग रहा कि तीस करना है, एक सौ पचास करना है, उसको तीन से डिवाइड कर देना, एक सौ अस्सी डिवाइडेड बाय तीन साठ हो रहा है। यहाँ तो weighted average फास्ट कर रहा है, बिल्कुल माइंड से कर पा रहे हैं, लेकिन कई बार क्या होगा नंबर्स यहाँ पे अलग अलग आ जाएंगे, डिफरेंट हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे, तब उसमें weighted average लगाने में टाइम लगेगा, वहाँ पे alligation तेज काम कर देगा। आगे चलें, क्योंकि ये जो ये जो alligation से मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कई तरह के ऐसे सवाल रहेंगे जहाँ हमें alligation ही यूज़ करना है, वहाँ पे अलग अलग चीज़ें हमें रहेंगी, तो ये scale of alligation अपने को समझ में आनी चाहिए कि हम यहाँ पे क्या लिख रहे हैं, उनके वजन को कैसे डिसाइड कर रहे हैं और ये वजन यहाँ पे किस तरह से ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं और ये हम कैसे निकाल रहे हैं ना, कि हर एक जो कट लगा रहे हैं उसकी वैल्यू कैसे निकल रही है, तो ऐसे निकल रही है। क्वेश्चन नंबर एट, एग्जैक्ट यही सवाल परसेंटेज में भी हम लोगों ने सॉल्व किया है, इसको अब सॉल्व करेंगे alligation मेथड से। weighted average भी लग जाएगा क्योंकि दो ग्रुप हैं तो उसमें चाहे weighted average लगा लो चाहे alligation लगा लो। कुंदन कह रहा है सेवेंटी सिक्स होगा।
आपका भी आ रहा है सेवेंटी सिक्स। यहाँ पे alligation लगा के देखते हैं alligation से कैसे बनेगा। पहले जो ग्रुप है उसमें बीस परसेंट और दूसरे जो गर्ल्स का ग्रुप है उसमें तीस परसेंट। ये लोग क्या है, स्कॉलरशिप होल्डर हैं। तो मैं ये चाह रहा हूँ कि यार टोटल कितना परसेंट है स्कॉलरशिप होल्डर। यहाँ स्केल बना लेते हैं, ये बीस परसेंट, ये तीस परसेंट, वेट कितना लिखूँ बीस के ऊपर, तो पहले उनको निकाल लो जिनको मिल रही है, उसमें से हंड्रेड परसेंट से माइनस कर देंगे। हाँ वैसे कर लो, दोनों तरीके से कर सकते हैं। तो ट्वेंटी परसेंट बॉयज़ कितना रेशो, तीन का रेशो है, तीन का वेट इसके ऊपर, गर्ल्स पे दो का वेट है। इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, तीस और बीस में दस परसेंट का। कितने हिस्सों में बांटना है, टू प्लस थ्री फाइव, मतलब हर एक आएगा दो के बराबर। तो बीस से आगे देख लें या तीस से पीछे देख लें, इस बार थर्टी से पीछे देख लेते हैं। थर्टी से मुझे तीन स्टेप पीछे जाना है और हर एक स्टेप है कितना, दो यूनिट का, तो थ्री इंटू टू सिक्स, तो थर्टी में से मुझे छः घटाना पड़ेगा। तो ट्वेंटी फोर परसेंट तो वो आ रहे हैं जो कि स्कॉलरशिप होल्डर हैं। तो किनके पास जो स्कॉलरशिप होल्डर नहीं है, सौ में से इसको घटा देंगे, सेवेंटी सिक्स, ऑप्शन नंबर ए। या फिर आप इसको चाहते हो कि डायरेक्ट निकालना है तो इसको आप एट्टी परसेंट कर दो, इसको आप सेवेंटी परसेंट कर दो, कितने स्कॉलरशिप होल्डर नहीं है आप ऐसे निकाल लो, मल्टीपल तरीके करने के। क्वेश्चन नंबर नाइन, पहले अनएजुकेटेड कितने हैं वो निकाल लो, सौ में से माइनस कर दो तो एजुकेटेड एजुकेटेड का परसेंटेज मिल जाएगा आपको। पहला ग्रुप है फाइव परसेंट का, दूसरा ग्रुप है चालीस परसेंट का। इनका एवरेज मुझे चाहिए, वेट कितना डालूं इनके ऊपर, One fifth of the population are females ना, वन फिफ्थ।
हाँ, तो पाँच में से एक इनको दे दो, बचे हुए चार इनको दे दो, ये मेरा वेट डिस्ट्रीब्यूट हो गया। गैप कितना है दोनों के बीच में? पैंतीस परसेंट। ये वाला पैंतीस का गैप है, कितने हिस्सों में बांटना है? पाँच में बांटना है, मतलब एक जो डिस्टेंस रहेगा वो सात यूनिट का है, तो पाँच है, इससे एक आगे चले जाएं, है ना, तो एक यूनिट है सात का, तो फाइव प्लस सेवन अपने को करना पड़ेगा, तो वो हो जाएगा ट्वेल्व परसेंट। ट्वेल्व परसेंट क्या निकले? जो अनएजुकेटेड है, तो एजुकेटेड कितने होंगे? सौ में से बारह घटा देंगे अट्ठासी, ऑप्शन नंबर सी। या वेट आपने सही लिखा था। One fifth of the population is female, मतलब पाँच में से एक तो फीमेल है, तो पाँच में से फिर चार अपने मेल हो जाएंगे। वापस एक्सप्लेन कर दूं, ठीक है। अपने को क्या नंबर्स दिया है इन्होंने कि पाँच परसेंट मेल और फिफ्टी परसेंट फीमेल्स फीमेल जो है अनएजुकेटेड है, तो इनका जो ग्रुप का एवरेज रहेगा वो दोनों के बीच में आना चाहिए, पाँच और चालीस के बीच में, जो अनएजुकेटेड है उनके लिए। तो पाँच परसेंट मेल्स हैं, फोर्टी परसेंट फीमेल्स जो कि अनएजुकेटेड हैं। अब इनके ऊपर मुझे वेट डालना है कि ये जो ग्रुप है पाँच परसेंट वाला कितने हैं ऐसे लोग, तो मतलब फाइव परसेंट ऑफ क्या टोटल पॉपुलेशन है ना, तो उस टोटल पॉपुलेशन में से भी एक हिस्सा फीमेल्स के पास जाना है, फोर्थ हिस्सा जो है, चौथा हिस्सा जो है वो, या चार हिस्से जो हैं वो मेल्स के पास जाने। इस वन फिफ्थ को वन बाय फाइव में, मतलब टोटल अगर पांच लोग हैं तो उसमें से एक फीमेल है, चार मेल्स हैं, ये लिख लिया। चालीस और पाँच डिफरेंस पैंतीस का है, कितने हिस्सों में कट लगाने, मतलब कितने गैप होने चाहिए, तो फोर प्लस वन फाइव, पाँच से डिवाइड किया मतलब सात। तो अगर टोटल पाँच है मतलब यहाँ पे टोटल चार कट लगेंगे, तो जो गैप है वो पाँच होंगे। पाँच से ऊपर की तरफ जा सकते हैं, है ना, ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखी हुई अपनी इस alligation की स्केल होती है। तो एक यूनिट किसको करस्पॉन्ड करती है? सात को। पाँच से एक यूनिट आगे जाना है मतलब पाँच से सात परसेंट आगे जाना है, तो फाइव प्लस सेवन ट्वेल्व। ये क्या निकले? अनएजुकेटेड निकले। तो हंड्रेड परसेंट पॉपुलेशन में से बारह परसेंट अनएजुकेटेड है, तो एजुकेटेड कितनी होगी? तो में से घटा देंगे अट्ठासी। क्योंकि देखो अपने को तो रेशो चाहिए होता है बस, तो ये रेशो उन्होंने अपने को पहले से ही दे दिया, इस एब्सोल्यूट नंबर का अपने को कोई यूज नहीं। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन।
कितने ग्रुप बनेंगे यहाँ पे? तीन है, तीन ग्रुप हो गए। तो यहाँ पे alligation अब नहीं लगाएंगे, अब weighted average का यूज करेंगे। उस पूरे का ओवरऑल तो मुझे उन्होंने पहले से दे दिया कि 52 उनका average है। अरिथमेटिक मीन का मतलब होता है average. Brightest 20% of them scored a mean score of 80। तो अगर 80 स्कोर किया, ये average यहाँ पे लिख रहे हैं और यहाँ पे लिखेंगे वेट, यहाँ पे लिखेंगे वेट। पहले average लिख लेते हैं। 80 इन्होंने स्कोर किया, 31 इन्होंने स्कोर किया, तीसरे ग्रुप ने कितना स्कोर किया वो हमें निकालना है, तो उसे लिख लेंगे एक्स। अब इनका वेट देख लेते हैं। 80 कितनों ने स्कोर किया? 20% लोगों ने। यहाँ पे लिख लो 20, 20%, परसेंट हटाते केवल 20 लिख लेते हैं अभी के लिए। और 31 25% लोगों ने। Then mean of the remaining 55%, यहाँ पे 55%। ये अपने पास तीन ग्रुप आ गए, इनको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। रेशो ले लेंगे, 5 से डिवाइड करेंगे 4, ये 5 हो जाएगा, ये 11 हो जाएगा। और ओवरऑल मुझे चाहिए कितना? 52, पूरे ग्रुप का average दिया हुआ है। बस फॉर्मूला यहाँ पे लगा दो। <laughs> बहुत टाइम से लाइट गई हुई क्या वहाँ पे? अच्छा, हाँ, छोटे छोटे कैलकुलेशन है, वो तो हो जाएंगे आराम से। एक्स की वैल्यू निकालनी है अपने को।
Eighty multiply by four plus thirty one multiply by five plus eleven x बराबर हो जाएगा fifty two multiply by eleven plus five plus nine twenty. इसको पूरा सॉल्व करना पड़ेगा। कुछ कैंसल आउट थर्टी वन फाइव से हो रहा है यहाँ पे, ये पाँच है ना, तो एक बना लो, इसको सोलह बना लो, तो चार बना लो। अच्छा यहाँ पे ग्यारह की वजह से नहीं होगा ना, सॉरी, हाँ नहीं ग्यारह की वजह से नहीं होगा। एक सौ पचपन पाँच सात चार, यहाँ पे इसका डबल करेंगे मतलब एक सौ चार और एक ज़ीरो और जोड़ देंगे, फोर सेवेंटी फाइव माइनस कर देंगे उसमें से, यहाँ पे हो जाएगा पाँच, यहाँ पे बचेगा अपना तेरह, तेरह में से सात घटाएंगे छः, यहाँ पे नौ हो जाएगा मतलब तीन, तीन सौ पैंसठ को ग्यारह से अपने को अब डिवाइड करना है। अप्रॉक्स वैल्यू उन्होंने पूछी है, नहीं ये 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 तीन, यहाँ पे तीन थोड़ी आएगा, ये अपन गलत कर रहे हैं ना, यहाँ पे नौ हो जाएगा, उसमें से आप चार घटाओगे पाँच आएगा, इसको आप ग्यारह से डिवाइड करोगे मतलब पांच बार जाएगा पचपन, फिर एक बार और फिर समथिंग समथिंग फिफ्टी वन पॉइंट समथिंग आएगा approx. Option number C, option number C. तो जब भी तीन ग्रुप बनेंगे तो वहां पे अपन alligation नहीं लगाएंगे, वहां पे अपन weighted average को ही लेंगे, बाकी चीजें बस सिंप्लीफाई करने की। तो पचपन कहाँ पे आ रहा है, है ना, पंद्रह हो जाएगा, एक बार जाएगा, फिर उसके बाद फिर डेसिमल शुरू हो जाएंगे, तो फिफ्टी वन पॉइंट समथिंग आएगा अपना approx value. Next eleventh, profit and loss में इसके एप्लीकेशन आते हैं, सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट में आते हैं, टाइम स्पीड डिस्टेंस में आते हैं, सब जगह alligation या weighted average का यूज़ कहीं ना कहीं आता है। दो ग्रुप हैं, alligation लगा देंगे।
छः परसेंट प्रॉफिट, तीन परसेंट का लॉस। Alligation की स्केल बनाए अगर, तो यहाँ पे सबसे छोटी वैल्यू लॉस है माइनस थ्री परसेंट का, तो माइनस थ्री परसेंट, सबसे बड़ी वैल्यू छः परसेंट, तो ओवरऑल इनके बीच में कहीं ना कहीं आएगा। अब इस पर वेट कितना लिखूं, two third of the consignment was sold at profit of six percent, तो तीन में से दो हिस्से तो आपके पास चले गए, एक हिस्सा आपके पास रहेगा, हो गए तीन हिस्से। गैप कितना है छः परसेंट और माइनस थ्री के बीच में नाइन का गैप आएगा। माइनस थ्री से जीरो पे जाओगे, जीरो से छः पे जाओगे, तो तीन और छः नौ का गैप आएगा। कितने भाग में डिवाइड करना है, टू प्लस वन थ्री, मतलब हर एक जो कट, हर एक जो हिस्सा रहेगा बीच में तो तीन परसेंट का रहेगा, तो तीन परसेंट का रहेगा। तो चाहे माइनस थ्री से देख लो चाहे सिक्स से देख लो, माइनस थ्री से देखें तो दो यूनिट आगे जाना है, दो स्टेप आगे जाना है, एक स्टेप तीन का है, मतलब यहाँ पे हो जाएगा तीन परसेंट प्लस छः परसेंट करेंगे तो तीन परसेंट आएगा। ओवरऑल उसको तीन परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। ये तीन परसेंट की वैल्यू आपको दी है फाइव फोर्टी के बराबर, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकाल लो। यूनिटरी मेथड लग जाएगी कि तीन परसेंट का मतलब है, तीन परसेंट का मतलब है फाइव फोर्टी, ये अट्ठारह बार जाता है, सौ परसेंट का मतलब होगा वन एट ज़ीरो और दो ज़ीरो और ऑप्शन नंबर सी। अब प्रॉफिट लॉस के आसान सवालों में से फिर ये हो जाएगा अगर वहाँ पे अपन इसको alligation लगा लेंगे तो। कोई एक्स वाई जेड अपने को नहीं लेना पड़ रहा है, कोई वेरिएबल कहीं से कहीं तक नहीं है, सिंपल नंबर्स के साथ, वो भी इंटीजर्स के साथ अपन खेल रहे हैं ना, कोई फ्रैक्शन नहीं है, कुछ भी डेसिमल नहीं है, कोई वेरिएबल नहीं है, बिल्कुल साफ सुथरा कैलकुलेशन है। ट्वेल्थ, तीन ग्रुप बन रहे हैं तो वेटेड तो लगाएंगे।
ओवरऑल प्रॉफिट की वैल्यू उन्होंने बता दी है, तो पहले तो ओवरऑल प्रॉफिट का परसेंट मुझे देखना पड़ेगा कि क्यूमुलेटिव है कितना। पहले ग्रुप को अगर देखें तो पंद्रह परसेंट आपने प्रॉफिट लिया, दूसरे में आप ले रहे हो उन्नीस परसेंट का प्रॉफिट और रिमेनिंग को पच्चीस परसेंट प्रॉफिट पे। तो ये तो है उसकी एवरेज वैल्यू। अब यहाँ पे वेट देखें, वजन, वजन क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे ट्वेंटी, अब पंद्रह बीस बेची पंद्रह परसेंट पे, चालीस उन्नीस परसेंट पे, बचा कितना सोलह, सोलह बेची आपने पच्चीस परसेंट पे। वेट को पहले सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ये इसको चार से जाएगा तो पाँच बार, ये दस बार और ये चार बार। तो फॉर्मूला लगा के क्यूमुलेटिव अपने को निकालना पड़ेगा। दोनों मल्टीप्लाई करें, वन सेवेंटी फाइव प्लस यहाँ पे हो जाएगा एक एक सौ नब्बे प्लस यहाँ पे हो जाएगा सौ डिवाइडेड बाय उन्नीस। ओवरऑल क्या आएगा, परसेंट आएगा, कितने परसेंट का उसको प्रॉफिट हुआ होगा। इनको जोड़ लें तो कितना मिलेगा अपने को, इसमें से इसमें से इसमें से दस निकाल के इसको दे दो, इसमें से दस निकाल के इसको दे दो, ये हो गया दो सौ, तीन सौ, चार सौ और चार सौ पैंसठ, नाइनटीन परसेंट। ये उसके ओवरऑल प्रॉफिट की वैल्यू निकली। पाँच से हो रहा है मतलब सिंप्लीफाई तो नहीं होगा, ये नहीं कट रहा, तो कोई बात नहीं, इसको ऐसे रहना तो अपने को ओवरऑल परसेंटेज तो चाहिए नहीं, अपने को कुछ और उन्होंने पूछा है। जो भी सिंप्लीफिकेशन रहेगा वो हमेशा अपन करेंगे अपने कैलकुलेशन की लास्ट स्टेप में। इसकी वैल्यू दे रखी है और हमसे पूछा है कि कॉस्ट प्राइस बताओ हर एक का, तो फोर सिक्सटी फाइव परसेंट की वैल्यू है six five seven zero, six five seven zero. तो अगर मैं हंड्रेड परसेंट निकालूँ तो वो क्या होगा मेरा कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस हो जाएगा six five seven zero multiply by nineteen ऊपर चला जाएगा और फोर सिक्सटी फाइव नीचे आ जाएगा। ये क्या निकला, टोटल कॉस्ट प्राइस निकला। और उन्होंने क्या बोला है, ईच की निकालो, हर एक की निकालो। टोटल है कितनी, सेवेंटी सिक्स, तो सेवेंटी सिक्स से डिवाइड करना पड़ेगा, सेवेंटी सिक्स से डिवाइड करना पड़ेगा।
ये चार बार चला जाएगा, पाँच यहाँ पे आ रहा है, पाँच से इसको पहले सिंप्लीफाई कर लेते हैं, और यहाँ पे ज़ीरो आ रहा है तो मतलब मल्टीप्लाई टेन है, इसको मल्टीप्लाई बाय टू कर लेते हैं, ठीक है। अब five six fifty seven multiply by two है, नाइन नाइन्टी थ्री से कट रहा है क्या? नहीं कट रहा, मुझे लग रहा है आप वैल्यू कुछ गलत कैलकुलेट करिए। आप कह रहे हो सात बार चले जाओ, हाँ सात बार जाएंगे तो इक्कीस देगा ना, तो सात बार से कैसे ले जाएंगे? नौ बार आप लेके जा रहे हो तो वो तो बहुत ज़्यादा बड़ी वैल्यू हो जाएगी। मुझे लग रहा है कैलकुलेशन मिस्टेक है, ये कटना चाहिए तभी, अगर सारे के सारे नंबर्स आ रहे हैं मतलब कटना चाहिए, कैलकुलेशन में कहीं मिस्टेक है। फिर से ऊपर कैलकुलेट करते हैं, ये हो जाएगा, अरे ये उसको 175 लिख दिया था, वो 75 होगा, आप समझ में आया ना, 15 इंटू फाइव सेवेंटी फाइव होगा, और हम लोग उसको 175 लिख रहे थे। 190 और ये हो जाएगा 100, इसको देंगे मतलब 200, 300, 365, 365 आएगा। 100 ज़्यादा ले लिया, इस वजह से कैलकुलेशन पूरी गड़बड़ा गई। इसको एक मिनट मिटा देते हैं, यहाँ पे 365 होगा, ये 365 है, पाँच से सिंप्लीफाई किया था मतलब सात बार और तीन बार। 73 से चेक करो इसको, 73 नौ बार कर देंगे, सात, हाँ नौ बार जाएगा ये, नौ यहाँ पे हो गया 73 से, और ये 100 का मल्टीप्लाई भी नहीं किया, 100 देखो कई गलतियाँ हो रही हैं यहाँ पे, दो, दो से दो से दो, यहाँ पे पचास, नाइन फाइव ज़ा forty five, option number A बनेगा इसका आंसर। <laughs> है ना, स्टार्ट स्टार्टिंग में जहाँ गड़बड़ हो गई इसलिए पूरा वो <laughs> three sixty five by nineteen percent इसकी वैल्यू, इसलिए यहाँ पे अब 19 आ रहा है तो अपन घबरा रहे हैं कि यार ये कैसे सिंप्लीफाई होगा, क्या होगा। तो होता क्या है कि क्वेश्चन ऐसा सेट किया जाता है, कुछ ना कुछ नंबर्स एंड मोमेंट पे कैंसिल आउट हो जाएंगे, इसलिए हाँ, इसलिए लास्ट तक अपने को चीज़ों को पहले सिंप्लीफाई नहीं करना है, बाद में जाके करना है उनको। आगे चलें, थर्टींथ।
कितने ग्रुप हो गए यहाँ पे? तीन ग्रुप हो गए, तो फिर alligation तो नहीं लगेगा, weighted average लगाएंगे। पहला ग्रुप, दूसरा ग्रुप, तीसरा ग्रुप। पहले पे जो इंटरेस्ट मिलेगा तीन परसेंट, दूसरे पे छः परसेंट, तीसरे पे बारह परसेंट। वेट क्या डलेगा? टू बाय थ्री है, टू बाय थ्री है, वन बाय सिक्स है। जब फ्रैक्शन आ रहा है ना तो अपने को, हाँ उस पर एलसीएम लेके अपने को न, अगर टोटल यूनिट छः मान लें तो पहले पे कितना चला जाएगा? चार, दूसरे पे वन बाय सिक्स एक, तो बचा क्या? एक। मतलब यहाँ पे चार का वेट, यहाँ पे एक का वेट, यहाँ पे एक का वेट। अपने को तो बस रेशो चाहिए। तीस, तीस डिवाइडेड बाय छः, पाँच परसेंट। पाँच परसेंट का आपको ओवरऑल प्रॉफिट हो रहा है। पाँच परसेंट का मतलब है पच्चीस, पाँच, एक परसेंट पाँच, सौ परसेंट पाँच सौ। ये सारे सवाल होते हैं अपने weighted average के। <laughs> क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, कितने ग्रुप हैं? दो ग्रुप हैं, alligation लगा देंगे। तरुण का अट्ठारह आंसर आ रहा है। चौबीस परसेंट का गेन यहाँ पर है, यहाँ पर कितना गेन है? कॉस्ट प्राइस पे ज़ीरो, तो ज़ीरो परसेंट से लेके चौबीस परसेंट तक जाना है, जो भी आएगा इसके बीच में वैल्यू आएगी। थ्री फोर्थ आपने बेचा चौबीस परसेंट पे, तो थ्री फोर्थ, चार में से तीन आपने इसको दे दिए, एक इसके पास चला जाएगा। अब यहाँ पे लगा दो alligation. गैप कितना है? चौबीस का। कितने डिवीजन बनेंगे? चार से डिवाइड करना है, मतलब छः, एक एक छः छः परसेंट का गैप रहेगा। और, अ, यहाँ से अगर जीरो परसेंट से देखें तो तीन स्टेप आगे चलना है, मतलब अट्ठारह। Option number B.
हाँ, वैसे कैसे, मतलब नॉर्मल वेटेड, weighted average लगा के। देखो इन दो ऑप्शंस में से 32 हो नहीं सकता था, 24 हो नहीं सकता था, दो ऑप्शन तो अपने आप एलिमिनेट भी हो रहे हैं। 24% से कम ही होना चाहिए, इसलिए 24 और 32 एलिमिनेट हो रहे हैं। चलो आज का आखिरी स-, आज का आखिरी सवाल, कितने ग्रुप हैं यहाँ पे? दो हैं कि तीन हैं? तीन है। Alligation नहीं लगाएंगे यहाँ पे, weighted average लगाएंगे। परसेंटेज प्रॉफिट तो दिया है, वेट सही से डिस्ट्रीब्यूट करो। पहले पे 40% का प्रॉफिट है, दूसरे पे 40% का लॉस है, तो माइनस फोर्टी परसेंट लिख लेते हैं। और तीसरे को आपने कॉस्ट प्राइस पे बेचा, मतलब 0%। अब वेट डिसाइड कर लेते हैं, आधे उसने बेचे, फिर half of the remaining, half का हाफ कर रहे हैं मतलब टोटल 4 मान लो, तो इसको आपने आधा किया, दो, दो बचे, दो का आधा किया, एक बचा क्या, एक, मतलब यहाँ पे 2, 1 और 1, ये आपका वेट डिस्ट्रीब्यूट हो गया। तो ये हो जाएगा 80, ये 40, मतलब 40, 40% यहाँ पे आ रहा है, 40% का ओवरऑल प्रॉफिट वो गेन कर रहा है। नहीं नहीं डिवाइड नहीं कर रहे हैं ना, देखो गलती कर रहे हैं, डिवाइडेड बाय 4 से डिवाइड करेंगे 10 आएगा, 10%, ऑप्शन नंबर बी। हाँ, यहाँ पे आ रहा था 80, यहाँ पे आ रहा था माइनस फोर्टी, तो 40 अपना एडजस्ट हो गया, प्लस का 40 आया और टोटल 4 यहाँ पे वेट है, उससे डिवाइड कर दिया 10%। यह है अपना, अ, अ, alligation कब लगाएंगे और weighted average कब लगाएंगे, है ना। तो ये दो अंतर अपने को समझ में आना चाहिए। दो ग्रुप हैं alligation लगाएंगे, तीन ग्रुप हैं weighted average लगाएंगे। तो क्या average तीन में लगता है, alligation लगता है, पर वो लेंदी हो जाता है, इसलिए, अ, रिकमेंड नहीं करता कोई भी।
लगेगा कैसे, पहले आप इसका ग्रुप बनाओगे, यहाँ पे alligation लगाओगे, कुछ परसेंट निकलेगा, इसका वेट बन जाएगा तीन, इसका वेट रहेगा एक, फिर आप एक बार और alligation लगाओगे तो वो लेंथी हो जाता है, कोई मतलब नहीं है। हाँ, तो सिंपल सा अपने को तो रूल बना के चलना है, दो हैं तो alligation लगाएंगे, दो से ज़्यादा हैं तो weighted average लगाएंगे, इस तरह से सॉल्व करेंगे। चार, चार भी आ सकती है, एक ऊपर सवाल में थी भी, इसमें weighted average में भी एक सवाल ऊपर देखा था, परसेंटेज मार्क्स जब थे उसमें तो चार रेशो दिए हुए थे, तो चार में भी आप कैलकुलेट कर चुके हो। अब बहुत इससे ज़्यादा तो खैर आएगी भी नहीं, और वैल्यू अगर लेंदी हो जाती तो फिर वो सबके लिए कैलकुलेटिव है। ऐसा इस पर भी एक क्लास और लेंगे, उसमें alligation को पूरा ख़त्म करेंगे और फिर mixture वाले क्वेश्चंस में चलेंगे कि जब अ, अ, दो आपके ग्रुप्स को मिलाया जाता है, खासकर जो लिक्विड वगैरह होते हैं उनको मिलाया जाता है, तो किस तरह से वो बिहेव करते हैं और कैसे उन्हें हम कैलकुलेट करेंगे। तो मिक्स्ड आपका ये weighted average देखा, alligation देखा, इसी में एक आता है रेशियो मेथड भी। तो कब हम alligation या weighted average लगाएंगे और कब हम रेशियो लगाएंगे, इसमें भी थोड़ा सा फर्क पड़ेगा। तो जब उस तरह के क्वेश्चंस आएंगे तो वहाँ पे मैं उस चीज़ को आपको डेमोन्स्ट्रेट करवाऊंगा। बाकी के क्वेश्चंस को करेंगे कल की क्लास में।